वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरण सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहें सबसे अधिक आबादी वाला देश बन गया है यह जो रिपोर्ट है सन्युक्त राष्ट्र जनसंख्या कोस के द्वारा जारी किया जाता है अब इसके सीर्षक की बात करें तो इस रिपोर्ट का सीर्षक है आठ अरव लोग और अनंत संभावनाएं वैस्विक जनसंख्या संभावियता रिपोर्ट सन्युक्त राष्ट के आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग के द्वारा जारी की जाती है अब इसके बारे में महतपूर्ट तथ्य भी देख लेते हैं इसमें देखिए विस्व के कुल जनसंख्या जो के आट दस मलों सुन्य चार पांच बिलियन है इसमें से सबसे बड़ा भाग लगभग 65% ये 15 से लेकर के 64 वर्स के आयू के बीच के लोगों का है इसके बाद 10 से 24 वर्स के जो समों है वो दूसरा भाग है लगभग 24% तो याद रखिएगा सबसे बड़ा भाग जो है वो 15 से 64 वर्स के आयू के लोगों का है खुल जनसंख्या में से अगर बात करें 10% वैस्विक आवादे जो है ये 65 साल से उपर की है जबकि जनसंख्या कई दसकों तक बढ़ती रहेगी और वैस्विक जनसंख्या वृध्धी की दर में गिरावत जो है वो देखी जा सकती है ठीक है 1950 में पांच वर्स की वृध्धी दर की तुलना में वर्स 2020 में अब तक एक प्रत्सत से कम ठीक है ये है वैस्विक जनसंख्या वृध्धी दर की हम बात कर रहे हैं फिर आगी काफी हद तक ऐसे रुजहान घट्ती वैस्विक प्रजनंदर की कारण देखने को मिलते ह विस्व के लगबग दो तिहाई लोग उन छेत्रों में रहते हैं जहां पर कुल प्रजनंदर जो है वो दो दस्मलों एक यानि रिप्लेश्मेंट लेवल फर्टिलिटी के आसपास या फिर उससे कम है आपके एक्जाम में पूछा जा सकता है ठीक है ये रिप्लेश्मेंट लेवल फर्टिलिटी ये दर कितनी है तो दो दस्मलों एक है याद रखेगा फिर दुनिया की कुल 8,045 करोड आबादी में से एक तिहाई आबादी अकेले भारत और चीन में रहती है देख रहे हैं आप दुनिया की जो यह आबादी है 8,045 करोड इसकी एक तिहाई सिर्फ हमारे भारत में और चीन में है ठीक और रिपोर्ट के अनुसार विश्व जन संख्या 2030 में लगभग 8,5 बिलियन, 2050 में 9,7 बिलियन और 21,010 बिलियन के ऊपर हो सकती है यानि 10,4 बिलियन एक्जाम में ऐसे भी पूछा जा सकता है कि वैश्विक जो आबादी है वैश्विक तक ठीक है आगे बढ़ते हैं अब जन संख्या के मामले में सीर्स पांस देश देख लीजे करोड में ठीक है तो सबसे पहले तो हमारा भारत है भारत 142.8 करोड फिर आता है चीन 142.5 करोड फिर अमेरिका है 34 करोड इंडोनेसिया 27 करोड ब्राजील 21.5 3 करोड इसमें देख 8,045 करोड इसमें से यही दोनो 142,142 करोड के साथ एक तिहाई आबादी सिर्फ भारत और चीन में रहती है ठीक है अब भारत के आयूशन रचना देख लेते हैं यह बहुत इंपॉर्टेंट है भारत के देखिए आयूशन रचना इसमें 78% लोग जो है हमारे यहां यंग अबादी है 78% लोग जो है यह 15 से लेकर के 64 वर्स के आयूशन बीच में उसके बाद आता है जीरो से लेकर के 14 वर्स का समोग इसमें 25% लोग है और 65 वर्स से अधिक लोग हैं भारत में 7 परत तो भारत में जो यंग जनरेशन है यूवा लोगों की जो आबादी है वो काफी ज्यादा है अभी 15 से लेकर के 64 करोन आगे बढ़ते हैं आगे देखें इस पर कुछ सवाल आते हैं आपके एक्जाम में जैसे आपके एक्जाम में पूस दिया जाएगा निमलिखित में सिंग कि संगठन के द्वारा वर्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट 2021 को जारी किया गया ह यह है तो आपको पता होना चाहिए यह है सन्युक्तिराष्ट जनसंख्या कोस उसी तरह अगला सवाल पूछा जा सकता है कि प्रजिनन के प्रतिश्थापन इस तरह तक पहुशने के लिए जनसंख्या कुल प्रजिनन्दर यानि आपका टी एफार क्या होना चाहिए तो लोगों से यही एक सवाल है कि बता देजिए भारत का यानि anda के India का TFR present time में कितना है सॉरी, TRF लिख रहा है. India का? In Only India का TFR अभी present time में कितना है, इसको comment box में mention कीजिए. बाकी, ये ने मैंने बता दिया कि प्रजिनन के प्रतिस्थापन इस तर तक पहुंचने के लिए टी एफार जो है वो दो दसमलों एक होना चाहिए लेकिन भारत का कितना है आप लोग कॉमेंट बॉक्स में में मेंचन कीजिए आगे पुछा गया है कि जन सांखी की ये लाभांस कितना है ठीक है तो 60 से उपर ये ऑनषा से पचास जिरो से चे वर्ज या फिर फिर पंद्रा में जनसंख्याल जनसंख्याल तो जन सांखी knewया की लाभांस जुए ये पंद्रह से उन्ह guard Chi 1965 की कारिशील जन संख्याल जनसंख्या है ठीक है तो ये दोस्तों हो गयाा आपका इस रिपोर्ट के बारे में यो सबसे जादा जनसंख्या भारत की है तो यह कुल मिला जुला की इस रिपोर्ट के बारे में था ऐसे ही आपको इंपोर्टेंट वीडियो इस चैनल पर आते रहेंगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सेयर कीजिए थैंक्यू सो मच